अखनव के इतिहास एक घंटा घर पे मौझूद हूँ उडिशा में एक हादसा हो गया रेल हादसा इतना बड़ा हास्सा होने के बाजूद भी 24 घंटे के उपर हो गये हैं अभी तक रेल मंत्री का स्तीफा क्यों नहीं आया क्या समझ रहे हैं मोदी जी को जिनकी वज़े से भारती इतिहास पर इतना बड़ा कलंग लगा और उसनी बड़ी दुरगटना वई है और उनको तत्काल प्रुबाव से बरगास्त करना चाहिए ठीक है रेल मंत्री का इस सफा होना चाहिए सरकार अपनी जिम्मेदारियों से भागने का कार्ट कर रही है यह आप भीड देख सकते हैं समय तक्रीबन दस बज रहे हैं और एक हादसा जो हुआ है उड़ी सा रेल हादसा जिसके अंदर जो है उस ट्रेन में सवार 288 लोग के मौत हो गई है और तक्रीबन 900 लोग घायल बताया जा रहे हैं मोधी जी पहुच गए रेल मंतराले की तरफ से जो है वो नोटिस जारी यानि उनकी तरफ से जो भी जारी होना था वो जारी कर दिया गया है लेकिन अवाम का रियक्षन क्या है लोग क्या सोचते हैं इस पूरे मामले को लेकर हम ये बात जानने के लिए डारेक्ट ग्राउन पर उतर गये हैं आपको हमारे साथ बने रहना है और देखते रहना चलिए शुरू करते हैं आईए बड़े बुरे हालात हैं बहुत हैं उड़ीसा में एक हादसा हो गया रेल हादसा साइद आप टेली वीजन के माध्यम से देखे भी होंगे सुने भी होंगे 288 लोग की जा दंजली अर्पित करते हैं कि किसी का बेटा खोया किसी का पती खोया किसी का भाई चला गया इस दुनिया से सबसे बड़ी जिम्मेदारी अगर किसी की बनती है तो रेल मंत्री की बनती है इतना बड़ा हास्सा होने के बाजूद भी 24 घंटे के उपर हो गये हैं अभी तक रेल मंत्री का स्टीफा क्यों नहीं आया रेल मंत्री इस्तिफा क्यों दे निश्ची दूप से स्टीफा देत हमारे पूर पणार। देखर होगा है। सबसे पहले सरदांजली अर्पित करते हुई हैं हासे में बिलकुल और रेल मंत्री को बिलकुल यहां पर उसको इस्तिफा दे देना चाहिए उसने बहुत गैर द्मेदारी वाला काम किया यहां पर और यह भाजपा की हमेशा से दोगली राजनीती रही अगर कोई अच्छा का तो है गय थे ओड़ी सा में आप देखों जहां परहाथ सावा वहां मोदी जी गये हैं अस्पताल में जाकर जो गंभीर हा गंभीर हैं जो लोग उनसे जाकर मिले और उनसे पूछा हाल चाल तो मिट्टी में अगर जाते हैं भाई आप भी हम भी कोई भी जाएगा तो वहां नारे नहीं लगाए जाते हैं कि मोदी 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 लोग नारे लगा रहे हैं इतना बड़ा एकसल लिया जा रहा है लगातार ताबर तोर वहां पर लोगों को बचाया जा रहा यहां पर राजनीति आप सारे लोग करने लगे हैं? राजनीति कोई नहीं कर रहा है, भाई राजनीति हम लोग करते ही नहीं है, राजनीति तो सबसे जादा भारती जंता पार्टी करती है हम लोगों का तो काम अब देखिए नटो में मंत्राले की कमी है कही है यह पूरा मामला आप जानते हैं तो कैसे देख रहे है किसकी गलती जो काइल है उनके कि प्रति और उनके परिवार की प्रति और दूसरी बात यह है कि इसमें अगर जो लपर वाही हुई है इसकी विसुस्ते थोड़ा बड़ी जांच होनी चाहिए ठीक है प्रसासम को जांच करानी चाहिए और जो भी दोसी है इस्टेशन मास्टर या रेलवे के जो भी अधिगारी या करवचारी जो भी है जिनकी वज़े से भारती इतिहास पर इतना बड़ा कलंग लगा और इतनी बड़ी दुरगटना हुई है और उनको ततकाल प्रभाव से बरगास्त करना चाहिए ठीक है यह बताईए यह लोग इ है आपके क्या राय है तो ठीक है अपने हिसाब से जो आदनी कर रहा है ठीक है लेकिन पहले गालों और मुझा को मुझा पहुचना चाहिए गालों के बाद जाच करनी चाहिए उसके बाद अगर लग रहा है कि जो उनकी जिम्मेदारी से देखिए केंदरी रेल मंत्री हुआ है आपने अभी तक मुआफजय का एलान क्यों नहीं किया क्योंकि वहां चुनाओं नहीं है इसलिए कि वह हमारे देशवासी नहीं है किसी का भाई चला गया आपने वा उन जो परिवार के लोग खतम हुए उनको सरकारी नौकरी दिये उनको मुआफजा दे और जो घाय विल्य को है जब गलती आप क्या है देख रहे हैं ऐसे तो जानना और है देखिए 800 लोग मरें तो 188 लोग मरें 900 लोग घायल है तो फिर क्या है इसका रिजल्ट क्या है और मोधी जी गाये थे तो मोधी जी गाये तो मोधी जी तो मिलने गए पूरे परिवार से मिलने गए वहापर अस्पताल गए आपके परिवार का मरा होता तो आप क्या करते हैं उसमें जरनी आपके परिवार का कर रहा होता तो आप क्या करते हैं मोधी जी बोलते हैं खुश हो जाते हैं आप जाने से क्या होता है खुश हो जाते हैं गलत बात ना बोलें गुस्सा क्यों आगे आपको गुस्सा क्यों वहां पर जाते हैं तो आप शम्वेदना परकट करने जाते हैं उसके परिवास उसका दर जाने जाते हैं अपनी राजनीती चमकाने थोड़ी गए थे वहां पर जो घायल उनसे मिलने गए थे तो वहां नारे क्यों लगाए गए मोदी मोदी के नारे लगाए गए लोग कह रहे हैं बुले ट्रेन चली बुले ट्रेन चली भाई बुले ट्रेन ऐसी चलती है कि हमारी जो रेल है वो तो सही से चलनी पा रही है अभी कुछ टाम पहले रेले बटकी जा रही थी उसमें अभी तो गल्तिया थी रेल कहीं है जाने जा रही है पकितान नेपाल जा रही है भूटान जा रही है कहीं कहीं अगनेठी बाटक। तेखिए जो अंग्रेजों ने बना दिया भाजपा कि अगाद भी नहीं कि वह एक नया रेल सिस्टम बना के दे दे बाजपा को दुटता ध्यान है कि वह कौन सा स्टेशन बेच दे कौन सा एरपोर्ट बेच दे वह सिर्फ फॉर्मेट बड़ा हादसा है यह आप लोग इसको का इस्तिफा होना चाहिए आप किसका माद प्रशासन की जिम्मेदारी है उडिसा प्रशासन वह जहां घटना हुई है उसको स्टीफा देना चाहिए बाकी ग्याये लोग